अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Ruksharrecipes channel. तो यहाँ आप गैस कर सकते हैं कि मैं क्या बना रही हूँ, आपने टाइटल पढ़ ही लिया होगा। तो हाँ, मैं यहाँ dal keema बना रही हूँ, मज़ेदार dal keema की इजी रेसिपी, जो कि मतलब काफ़ी आसानी से बन जाती है। देखो टाइम तो लगता है, पर ये काफ़ी इजी तरीके से मैं बताऊँगी आपको। तो ये देखिए हमारी दाल कुछ ऐसी दिख रही है। तो चलिए मैं इसको बनाने की प्रोसेस आपको बताती हूँ। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 kg keema लिया है। ये देखिए, ये बीफ का Keema है, ना ज़्यादा बारीक ना मोटा, ये मीडियम साइज़ में, मतलब आप देख सकते हैं इस तरीके का होना चाहिए। तो यहाँ पर हम इसमें मसाले मसाले ऐड करेंगे, क्योंकि हम इसको सौंध कर बनाएंगे। तो यहाँ मैंने टू टेबल, टू से थ्री टेबल स्पून मैंने लहसुन अदरक और ग्रीन चिली का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ मैंने थ्री टेबल स्पून डाल दिया है और टू से थ्री टेबल स्पून मैं इसमें धनिया पाउडर डाल दूँगी और one tablespoon red chilli powder, क्योंकि हमने इसमें ग्रीन चिली भी डाली है तो उसके अकॉर्डिंग डालें। और वन एंड हाफ टेबल स्पून हम इसमें Turmeric Powder ऐड कर देंगे और वन एंड हाफ स्पून इसमें हम Salt ऐड कर देंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। तो ये सभी हमने मसाले इसमें ऐड कर लिए। अब हम इसमें Oil ऐड करेंगे। तो Oil मैंने जो है ये टू कप के अराउंड लिया है। Oil डालने के बाद हम इसमें जो है हाफ ग्लास में वाटर ऐड कर देंगे, यानी कि वन फिफ्टी एम एल के करीब। इनको मिक्स कर लेंगे सभी मसालों को। ये सबसे इजी मेथड है dal keema बनाने का, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ मैंने जो है मतलब काली मिर्च और लौंग का पाउडर डाला है बनाकर, और इसको पंद्रह मिनट हम खुले में पकाएंगे। उसके बाद हम इसको कवर करके इसमें हम छः से सात सीटी लगा लेंगे। तो छः से सात सीटी हमारी आ चुकी हैं और हमारा Keema गल चुका है। ये देखें, इसमें सीटी लगाना ज़रूरी है अगर आप बीफ का Keema लेते हैं, क्योंकि वो जल्द आसानी से नहीं गलता है, टाइम लेता है। तो यह देखें, ये ठीक है। अभी हम इसमें दाल ऐड करेंगे, उसके बाद हम इसको आगे पकाएंगे। तो मैं गैस का फ्लेम फिर से ऑन कर लूँगी और इसमें हम ये टू Tomato कटे हुए इसमें ऐड कर देंगे।
तो फ्रेंड्स, मुझे हाँ ज़रूर बता दिया करें कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ आप मुझे बताएं कि मेरी नेक्स्ट रेसिपी किस टॉपिक पे होनी चाहिए। तो यहाँ मैंने ये दाल ऐड कर दी है। दाल में मैंने ली है मसूर की दाल 1 कप, 1 कप मूंग की दाल और 1 कप मैंने चने की दाल ली है। तीनों ही मैंने जो है 20 मिनट पहले सोक करके रख दी थी वाटर में। और अब ये देखिए ये थोड़ी फूल गई है। उसके बाद हम इसको ऐड कर लेंगे इस टाइम पर। यहाँ मैंने एक तेज़पात का पत्ता भी ऐड कर दिया है। इसमें हम ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करेंगे क्योंकि फिर उसका टेस्ट फ्लेवर उसका चेंज हो जाता है। हम यहाँ दाल कीमा बना रहे हैं तो ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करने चाहिए इसमें। तो यहाँ मैंने हाफ कप पानी और ऐड कर दिया है और इसको आधे घंटे के लिए और मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो छोंक के लिए हम मैंने 3 टेबल स्पून घी लिया है, देसी घी। आप चाहे तो सरसों के तेल में भी लगा सकते हैं, पर यहाँ, यहाँ पर जो है देसी घी का छोंक काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ मैंने हाफ टेबल स्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है। ज़ीरा को लाइट ब्राउन कर लेंगे। उसके बाद हमने हाफ टेबल स्पून हींग ऐड कर लिए। हींग ऐड करने के बाद हम ये 1 कप के करीब, मतलब 1 मुट्ठी समझो, मैंने कड़ी पत्ता लिया है, इसको हम क्रश करके डाल देंगे। इसका भी काफ़ी फ्लेवर एनहेंस होता है सब्ज़ी में हमारी। और यहाँ मैंने ग्रीन चिली चॉप्ड की भी ऐड कर देंगे 2। इनको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद हम इसमें अपनी 1 Onion चॉप्ड की हुई डाल लेंगे, फाइनली चॉप्ड की हुई, ये देखिए। तो प्याज भी मैंने ऐड कर ली है। तो प्याज को हम यहाँ जो है लाइट ब्राउन नहीं करेंगे, उससे थोड़ा डार्क कलर रखें जिससे कि हमारे छोंक में काफ़ी अच्छा कलर आए, तो देखने में दाल हमारी काफ़ी अच्छी लगे और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आए। तो हम अपनी दाल चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल भी हमारी ऑलमोस्ट बन चुकी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और ये देखिए तो छोंक हमारा रेडी है। अब हम इसको दाल में डाल देंगे। खुशबू काफ़ी अमेजिंग आ रही है, ज़रूर आपको भी पसंद आ रही होगी ये रेसिपी। तो सर्दियों का टाइम है, आप ज़रूर ट्राई करें। मैं तो जल्दी जल्दी ये रेसिपी बनाती रहती हूँ। तो छोंक भी हम ऊपर से डाल देंगे क्योंकि दाल कीमा तो सबका ही फेवरेट होता है। वो होता है ना शादियों में, शादी के खाने में जो कहते हैं मेहंदी की रस्म मुसलमानों में होती है, उसमें बनता है, तो सभी को पसंद आता है। तो ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करें। तो यहाँ मैंने छोंक भी डाल दिया है और ऊपर से हम इसमें Coriander leaves डाल देंगे।
और वन टेबल स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर। डालने के बाद हम मिक्स कर लेंगे। और अब हमारी रेसिपी पूरी तरीके से तैयार है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर दिए करें, शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दें। अपना ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दिखाएं मेरे चैनल को। तो so subscribe my channel. Thank you, bye bye.